Hi, this is Ajay Anand and welcome to Science Classes from excelup.com. इस लेसन में आप साउंड के बारे में पढ़ेंगे। आ, ये लेसन क्लास नाइन्थ के science से लिया गया है। तो इस लेसन में आप पढ़ेंगे कि साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है और साउंड का प्रोपगेशन कैसे होता है, मतलब साउंड मीडियम में आगे कैसे बढ़ता है। What is sound? Sound का डेफिनेशन कहता है कि sound is a form of energy that produces the sense of hearing. मतलब साउंड जो है एनर्जी का एक रूप है, फॉर्म है, जिसके कारण हम सुन पाते हैं। साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है? अब जैसे ये डायग्राम है, इसमें एक ट्यूनिंग फॉर्क है, तो उसको अगर आप किसी चीज़ से हिट करेंगे तो ट्यूनिंग फॉर्क में वाइब्रेशन होता है और उसके कारण साउंड निकलती है ट्यूनिंग फॉर्क से। जो ट्यूनिंग फॉर्क में वाइब्रेशन होता है उसको हम देख नहीं पाते हैं, तो उसको चेक करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं। एक गिलास में या बीकर में आप पानी ले लीजिए और फिर ट्यूनिंग फॉर्क को आ, किसी रबर पैड पर हिट कीजिए और फिर उस ट्यूनिंग फॉर्क को बीकर के पास लाइए। तो आप देखेंगे जैसे ही बीकर के पास लाएंगे तो पानी में वाइब्रेशन होने लगता है, पानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे कांपने लग, लगता है। उससे पता चलता है कि ट्यूनिंग फॉर्क में वाइब्रेशन हो रहा है, जिसकी वजह से साउंड निकल रहा है। उसी तरह से जब हम घंटी को बजाते हैं, मंदिर की घंटी बजाते हैं या कॉल बेल बजाते हैं, तो <clears throat> घंटी का जो पेंडुलम होता है या गोला होता है वो इधर उधर हिलता है, जिसकी वजह से ये घंटी की बॉडी को हिट करता है और घंटी में वाइब्रेशन होने के कारण साउंड निकलता है। जब कॉल बेल की स्विच दबाते हैं तो कॉल बेल में जो हैमर होता है वो हिट करता है उसके गोंग को, जिसके कारण साउंड निकलता है। जब ढोलक या तबले को बजाते हैं तो ढोलक या तबले के दोनों तरफ जो मेम्ब्रेन होता है, चमड़ा होता है, उसमें वाइब्रेशन होता है, जिसकी वजह से साउंड निकलता है। जो स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे गिटार है, सितार है, तो उनके स्ट्रिंग को जब हम प्लग करते हैं तो स्ट्रिंग में वाइब्रेशन होता है, जिसकी वजह से साउंड होता है। जब हम बोलते हैं तो हमारे वोकल कॉर्ड में वाइब्रेशन होता है, तो जिससे साउंड निकलता है। तो अब ये बात क्लियर हो गई होगी कि किसी चीज में वाइब्रेशन जब होता है तो उससे साउंड निकलता है।
कई बार होता है कि वाइब्रेशन बहुत कम होगा तो आपको साउंड सुनाई नहीं पड़ेगा, वाइब्रेशन हो सकता है ज़रूरत से ज़्यादा हो तो भी साउंड नहीं सुनाई पड़ेगा। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। प्रोपागेशन ऑफ साउंड। अब साउंड का प्रोपागेशन कैसे होता है? sound Wave के रूप में निकलता है और Wave जहां पर साउंड का सोर्स है उससे हमारे कानों तक आती है। तो कैसे होता है? होता क्या है कि जब किसी सोर्स से साउंड निकलता है तो उस सोर्स के आसपास जो मीडियम होता है उसके पार्टिकल्स में डिस्टर्बेंस होती है। फिर डिस्टर्बेंस एक पार्टिकल से अगले पार्टिकल तक ट्रांसफर होता है। तो मान लिया ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल है या ग्रुप ऑफ पार्टिकल है, तो डिस्टर्बेंस यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होगा, यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होगा, फिर अगले में ट्रांसफर होगा, फिर उसके अगले पार्टिकल में ट्रांसफर होगा, फिर फर्दर ट्रांसफर होगा, और इस तरह से sound Wave का प्रोपगेशन होता है। एक बात ध्यान रखना होगा कि जब Wave का प्रोपागेशन होगा, sound Wave का, तो पार्टिकल का मूवमेंट नहीं होता, पार्टिकल के डिस्टर्बेंस का मूवमेंट होता है। जैसे आप तालाब में पत्थर फेंकेंगे तो पानी में वाइब्रेशन होता है, कंपन होता है, पानी में Wave जैसा बनता है, और Wave आप देखेंगे धीरे धीरे पत्थर से दूर चलती चली जाएगी। तो उसमें पानी में मूवमेंट नहीं होता, बल्कि पानी के पार्टिकल्स में जो डिस्टर्बेंस होता है उसमें मूवमेंट होता है। तो उसी तरह से sound Wave का प्रोपागेशन होता है। अब इसको और क्लियर समझने के लिए ये डायग्राम है। ये एक ट्यूनिंग फॉर्क है जिसको किसी चीज़ से हिट करके उसको वाइब्रेट कराया जाता है, तो क्या होता है। अब ये मान लेते हैं एयर पार्टिकल है, तो ट्यूनिंग फॉर्क में जो वाइब्रेशन होता है उसकी वजह से उसके आसपास के जो एयर पार्टिकल्स होते हैं वो कंप्रेस्ड हो जाते हैं, एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। फिर क्या होता है कि उसके बाद जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे से दूर चले जाते हैं और फिर अगले पार्टिकल्स कंप्रेस्ड होते हैं, फिर पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर चले जाते हैं, फिर एक दूसरे के करीब आते हैं। तो इस तरह से कई जोन बनते हैं, रीजन बनते हैं, जिसमें कि एक जोन में सारे पार्टिकल्स आसपास होंगे, एक जोन में सारे पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर होंगे। तो जहां पर पार्टिकल्स आसपास होंगे उस एरिया को बोलते हैं Compression, सी फॉर Compression. और जहां पार्टिकल एक दूसरे से दूर होते हैं उस रीजन को बोलते हैं rarefaction, R for rarefaction. तो इस तरह से Compression और Rarefaction की सीरीज बनती है जो साउंड के सोर्स से दूर चलती चली जाती है और साउंड आगे बढ़ता चला जाता है। ठीक है, तो मान लिया कोई लाउड स्पीकर है या कोई आदमी बोल रहा है, तो जहां पर बोलता है तो उसके पास पहले एयर पार्टिकल कंप्रेस्ड होते हैं, फिर Rarefaction होता है, फिर Compression होता है, फिर Rarefaction होता है, फिर Compression होता है, और साउंड धीरे धीरे हमारे कानों तक पहुंचती है। तो इस तरह से साउंड का प्रोपगेशन होता है। और साउंड ज़्यादातर जो प्रोपगेशन होता है वो एयर के थ्रू होता है, इसलिए एयर के थ्रू यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है।
अब एक और फैक्ट आता है कि sound needs a medium to travel. बगैर मीडियम के साउंड ट्रेवल नहीं कर सकता है। इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं जिसका नाम है बेल जार एक्सपेरिमेंट। इसमें एक बेल जार लिया जाता है। बेल जार एक बड़े से फ्लास्क की तरह होता है जिसके नीचे एक ट्यूब लगी होती है जो कि वैक्यूम पंप से जुड़ा होता है। बेल जार के अंदर एक कॉर्क के थ्रू तार अंदर डाल दिया जाता है और अंदर तार से कॉल बेल को कनेक्ट कर दिया गया। ठीक है, अब जब बेल जार में हवा पूरी भरी हुई है तब कॉल बेल बजाई जाती है, तो उसमें क्या होता है कि कॉल बेल की आवाज़ सुनाई देती है। फिर वैक्यूम पंप से हवा को सक किया जाता है ताकि कम हवा बचे बेल जार के अंदर। तब देखा जाता है कि जब हवा कम हो जाती है तो आवाज़ सुनाई पड़ती है, लेकिन वो फीबल होती है, कमज़ोर होती है, क्लियर नहीं होती। जब बेल जार के अंदर से वैक्यूम पंप से पूरी हवा निकाल दी जाती है तो क्या होता है कि साउंड सुनाई नहीं पड़ता है। तो इस एक्सपेरिमेंट से प्रूव होता है कि जब मीडियम था, हवा थी तो आवाज़ सुनाई दे रही थी, हवा थी कम भी थी तब भी आवाज़ सुनाई दे रही थी। जब मीडियम नहीं था, मतलब हवा नहीं थी, तो आवाज़ नहीं सुनाई पड़ रही थी। तो इससे प्रूव होता है कि sound needs a medium to travel, बगैर मीडियम के साउंड ट्रेवल नहीं कर सकता। इसके पीछे रीजन है क्योंकि साउंड जो है वो एक मैकेनिकल Wave है और मैकेनिकल Wave को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की जरूरत होती है। लाइट दूसरी तरह का Wave है, लाइट बगैर मीडियम के भी ट्रेवल कर सकता है, इसलिए स्पेस से हमारे तक आता है विदाउट मीडियम। ठीक है, आ, तो इस लेसन में इतना ही। Thank you.